मंत्री कृष्टिपाल गुचर दिखाएंगे अरी जंडी तो मंत्री मूचन शर्मा भी दिखाएंगे अरी जंडी ये इस वक्त के बड़ी खबार आयोध्या के लिए रवाना होगी मौस्ली इस वैन और इसी बस थोड़ी देर में दिखाएंगे बस को हरी जंडी तो मंत्री कृष्टिपाल गुचर दिखाएंगे अरी जंडी ये इस वक्त के बड़ी खबार आ रही है मंत्री मौचंच शर्मा भी हरी जंडी दिखाएंगे अयुद्या के लिए रवाना होगी मस्ली इस वैन और इसी बस थोड़ी देर में इस बस को हरी जंडी दिखाएंगे रवाना किया जाएगा तो मंत्री कृष्ट बाल गोजर दिखाएंगे हरी जंडी इस वक्त के बड़ी ख़वर आपको बता रहे हैं मंत्री मुचन शर्मा भी हरी जंडी दिखा कर रवाना करेंगे अयोध्या के लिए रवाना होगी वस्ती जैन और एसी बस थोड़ी देर में ये बस को हरी जंडी दिखाएंगे आयोध्या के लिए रवाना होगी ये बस रांजन भूमी आयोध्या के लिए इस बस को रवाना किया जाएगा मंत्री मुचन शर्मा भी हरी जंडी दिखा कर इसे रवाना करेंगे तो बल्लबगर से आयोध्या के लिए ये बस जो है बस कुछी देर में रवाना होने जा रही है मुकेश राजपूर समभाता हमार साथ जुड़ गए है जाज जानकारी के साथ मुकेश बलबगर से आयोध्या के लिए इस बस को रवाना किया जा रहा बस कुछी देर में? जो गरीब लोग है जो एक लाग अश्याजार से नीचे की आये वाले जो लोग है उनको ये मौका दिया जा रहा उन्होंने कभी नहीं सोचा होगा कि उनको राम लला के दर्तन होंगे अयोध्या जाने का कभी मौका मिलेगा तो अब हर्याना सरकार ने तमाम अंतिम पंक्ति मे खड़े हुए व्यक्ति की जो है वो कहिना कहीं मनोकामना पूरी हो राम लला के दर्तन वो करें तो इसको लेकर जो है वो आज पहल की गई एक बहुत ही अच्छी जो भस है अनिकी मर्सरीज बेज जो बस है उसका जो है वो कहीना के हरी जंडी दिखा कर उसे अयुद्धा के लिए रवाना करेंगे बस के अंदर तमाम जो है वो सुर्दाओं का ध्यान रखा गया इसके सासत आपको बता दें जली क्योंकि 12 गंटे का सफर है और ऐसे में कहीना कहीं 12 गंटे त करने के बाद सवियो नदी में इसनान करने के बाद वापस नाइट विश्टे जो है वो लखनों में किया जाएगा और उसके बाद वापस जो है वो फड़िदाबाद में बस आएगी तो कहीना का एक बड़ी सौगात आज जो है वो फड़िदाबाद वास्यों को मिलने जा प्रिगले.